इधर आओ इधर आओ, चेहरे को मस्त बनाने वाला फेस पैक लेके आई हूँ आज मैं। नहाते धोते तो हम सभी हैं, क्रीमें श्रीमें भी लगा लेते हैं, लेकिन उससे बात नहीं बनती। आपको अपना चेहरा लंबे टाइम तक खूबसूरत, जवान, गोरा, चिट्टा, चमकीला, ग्लोइंग स्किन अगर रखना है ना, उसके लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स करने पड़ते हैं। कुछ फेस पैक लगाइए, कुछ फेशियल कीजिए, लेकिन बहुत महंगा पड़ता है। पहले बता रही हूँ आपको, पार्लर जाएंगे, फेशियल कराएंगे, घर पे कोई फेस पैक लेके आएंगे, उसको अप्लाई करेंगे, अच्छी खासी हमको रकम देनी पड़ती है, बजट अपना ख़राब करना पड़ता है। लेकिन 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 उससे भी अच्छा ऑल्टरनेटिव हमारे पास एक और आइडिया है, जो कि हमें फेस पैक फेशियल से भी ज़्यादा अच्छा ग्लो चेहरे पे निखार दे सकता है। वो है घरेलू फेस पैक लगाएं, घरेलू फेशियल करें। तो आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू फेस पैक बताऊंगी जो बहुत ही पुराने टाइम से राजा रानियों के समय से चलता आ रहा है। वो अपने चेहरे पे लगाते थे, स्किन को ग्लोइंग बनाते थे, स्किन को गोरा बनाया जाता था, बालों को लंबा किया जाता था इस रेमेडी के द्वारा। क्या होता है कि ऐसे सिर्फ काम नहीं चलता, बस क्रीम लगा लिया, नहा लिया, धो लिया, डेली वही रूटीन करते चले जाओ, स्किन पे डेड स्किन जमने लगती है, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स होने लगते हैं, चेहरा काला पड़ना लग, लगता है, रूखा सूखा बेजान होने लगता है। तो उसको जान देने के लिए, स्किन को ग्लोइंग बनाने के लिए, काले दाग धब्बे, सन टैनिंग, झाइयाँ मिटाने के लिए, चेहरे की स्किन को टाइट रखने के लिए, रिंकल्स को मिटा के चेहरे को लंबे टाइम तक जवान रखने के लिए हमको बहुत बढ़िया तरीके से टाइम टाइम पे हफ्ते में दो तीन तीन बारी कम से कम मैं तो कहती हूँ आपको फेस पैक ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। स्किन केयर ज़रूर करें कीजिए। अगर आप अभी सीरियस इस चीज़ को नहीं लेंगे और 40 के पार जैसे ही जाएंगे, 50 के पार जैसे जाएंगे, स्किन इतनी ज़्यादा ख़राब हो जाएगी जैसे कि 70 पे होती है। तो आप अगर केयर करते रहेंगे तो आप अच्छी खासी एज के बाद भी स्किन पे ग्लो बना रहेगा, स्किन पे निखार, टाइट स्किन बनी रहेगी। आपकी जो एजिंग साइन है वो धीरे धीरे आएंगे, इतना स्पीड से आप बूढ़े नहीं होगे, है ना। तो स्किन केयर करना यार बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है, अपनी स्किन की केयर करना। ओके, तो चेहरा मेरा खिला खिला सा, निखरा, गोरा चिट्टा सा लगता है क्योंकि घरेलू फेस पैक वगैरह मैं लगाती रहती हूँ डेली, तो वीडियोस अपलोड करती हूँ, कुछ ना कुछ अपने चेहरे पे लगाती हूँ। तो चलिए बताती हूँ कैसे कैसे हमने ये घरेलू वाला बढ़िया सा जो है फेस पैक बनाना है। तो आपको सबसे पहले जी एक खाली कटोरी लगेगी, आपको एक खाली कटोरी ले लेनी है। उसके बाद दुनिया का सबसे ज़्यादा पुराना नुस्खा आपने लेना है मुल्तानी मिट्टी पाउडर। चाहे साबुत मुल्तानी लेके उसको पीस के थोड़ा ऐसे इस तरह से फोड़ देना किसी चीज़ से और पानी डालेंगे उसमें तो अपने आप ही पेस्ट जैसा बन जाता है, या फिर आप चाहे तो अच्छे से उसको पीस के उसका पाउडर बना सकते हैं, चाहे तो पिसा हुआ पाउडर ला सकते हैं, कहीं भी मिल जाएगा आपको मुल्तानी मिट्टी, ठीक है। राशन वगैरह जहाँ से लेते हैं वहाँ मिल जाएगा, किसी मेडिकल स्टोर पे मिल जाएगा, कहीं भी आपको मिल जाएगा। तो हमको लेना है फिर एक चम्मच, एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी पाउडर। बहुत पुराने टाइम से आपकी दादी, आपकी नानी मुल्तानी मिट्टी से बाल धोती होंगी, चेहरे पे लगाती होंगी।
साबुन, फेस वॉश हर चीज़ का काम करता है ये। सिर्फ ये नहीं कि आपका स्किन ही साफ़ करेगा या आपके बाल ही लंबे करेगा, ठीक है। स्किन भी साफ़ करते हैं और बाल भी लंबे करते हैं। ना बाल झड़ते हैं, ना बाल समय से पहले वाइट होते थे पुराने ज़माने में, जैसे आजकल हम लोगों के हो जाते हैं तरह तरह की चीज़ें यूज़ करके। तो मुल्तानी मिट्टी हमने यहाँ पे लिया, खुशबू भी बहुत अच्छी है, डे बन जाता है। तो अब की बार हमको क्या करना है, I know मैं मानती हूँ थोड़े से महंगे हैं, लेकिन आपको ज़रा सा चाहिए। आपको आ, टमाटर लेना, आधा टमाटर हमको यूज़ करना। अब यहाँ पे आपके पास टमाटर अगर नहीं है, आप अभी नहीं यूज़ कर रहे हैं, बहुत महंगे हैं, तो आप एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हैं। मार्केट वाला है चलेगा, ये भी नहीं है तो घर वाला जो, जो होता है, घर में पौधा होता है उसका पल्प ले सकते हैं, वो भी नहीं है तो आप इन दोनों को स्किप कर, स्किप कर देना। इसके आगे जो बताती हूँ वो ले लेना, ठीक है। तो ये दोनों ही चीज़ भी जो है आपकी स्किन को के सारे मैल को निकाल के स्किन को ग्लोइंग बनाता है, रिंकल फ्री स्किन को करता है, स्किन को टाइट बनाता है, काले दाग धब्बे दूर करता है। चाहे आप टमाटर यूज़ करना चाहे तो एलोवेरा जेल यूज़ करना, दोनों ही आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होंगे। मैं हाफ टमाटर यहाँ पे लेने वाली हूँ, ठीक है। बाद में तो थोड़े दिन में सस्ते होने ही वाले हैं, तब धड़ाके से टमाटर फेस पैक यूज़ करना भी मानती हूँ थोड़ा है यार, मतलब है तो सही, ऐसी बात नहीं है, 200 के पार टमाटर है। तो हमने इस तरह से दबाते हुए नींबू की तरह ये लिया, फिर जो बाकी बचता है ना हम इसको अपनी सब्ज़ी में ऐड कर सकते हैं। हमको हल्का इसका जो है रस चाहिए होता है अंदर का, ठीक है। तो भाई ये मैल को काटेगा, विटामिन सी का काम करता है, स्किन को अच्छा बनाता है। तो वीडियोस मेरे कैसे लगते हैं आपको प्लीज़ मुझे कमेंट में बताया करिए, जो मेरे डेली व्यूअर हैं वो। और इसके बाद से आपको हमेशा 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 फेस पैक बनाते हैं तो हल्का सा आपको जो ऑयल आप यूज़ करते हैं, ये मामाअर्थ का मसाज ऑयल है, बहुत अच्छा मुझे लगता है, तो मैं हमेशा आजकल ये डाल रही हूँ, दूसरे भी डाल लेती हूँ। आलमंड ऑयल डालिए, ऑलिव ऑयल डालिए, नारियल का तेल डालिए, जो भी तेल आपके पास है थोड़ा सा डाल लेना ताकि रूखा सूखापन ना आए फेस पैक यूज़ करने के बाद। स्किन पे प्रॉपर मॉइस्चर बना रहे, मॉइस्चर बनना बहुत ज़रूरी होता है, ओके। तो ये ऐड किया हमने। अभी हमको क्या करना है, एलोवेरा जेल चाहे तो वो भी है तो टमाटर एलोवेरा जेल दोनों दोनों ही डाल सकते हैं, वरना तो आप सिर्फ मुल्तानी मिट्टी लें और नारियल का तेल या फिर जो भी तेल आप लगाते हैं, तेल तो ज़रूर से आपने लेने लेना ही है, वो स्किप नहीं करना। हल्का मैं यहाँ पे मेरे पास है तो मैं एलोवेरा जेल भी ऐड कर लूँगी और इसको और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए फेस पैक को, ठीक है। वरना आप सिर्फ मुल्तानी मिट्टी और जो है ऑयल लेंगे और उसके बाद से हल्का पानी हमने इसमें डालना है, क्योंकि अब इसको पेस्ट भी तो बनाना है ना हमने। आप चाहे तो यहाँ पे गुलाब जल भी डाल सकते हैं, गुलाब जल से पैक बना सकते हैं, चाहे तो पानी से बना सकते हैं। टोटल आप पे डिपेंड करता है जी आपने बनाना किस चीज़ से, हल्का और डालना पड़ेगा। और जो इसमें खुशबू आती है ना पानी डालते ही, मतलब मुझे तो मेरे बचपन की याद आती है जब दादी जो थे मेरे बालों में जब छुट्टी होती थी संडे को, अगर उनके हाथ लग गई, मैं मेरे बाल बहुत बड़े हुआ करते थे। अभी मैंने रिसेंट कटाए, मैं बीमार बहुत हो गई थी, वरना हमेशा से ही मेरे बाल बहुत लंबे हुए हैं। आज मैंने तेरा सर मुल्तानी मिट्टी से धोना है, पकड़ के मुझे संडे को तो पक्का ही मेरे बाल धोते थे, बिठा के बिल्कुल आंगन होता था वहाँ पे बिठा के मेरे बाल बाल वॉश करते थे। ठीक है, मैं नहा नहा भी लेती उसके बाद भी बाल वॉश करते, ठीक है। बाद में कह रहे नहीं आज मैं ऑयलिंग करते उससे पहले इधर दादी का प्यार और नेक्स्ट लेवल होता है, याद बहुत आता है, क्या कर सकते हैं, टाइम के साथ लोग चले जाते हैं हमको छोड़ के। तो जी हमारा बहुत प्यारा सा ये पैक बन के रेडी हो गया, जिसको देखना ही बहुत अच्छा लग रहा है और स्मेल करना तो उससे भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अपने हाथों से प्यार से हमने ये लगाना है और लगा के हमको क्या करना है, आपको पाँच मिनट इससे मसाज भी करना है। और अभी मैं आपको बता रही हूँ सिर्फ चेहरे पे, आपने ये अपनी गर्दन पे भी अप्लाई करना है अच्छे से, ताकि गर्दन का चेहरा ये ना हो, चेहरे का रंग तो साफ़ हो जाए और गर्दन का रंग आपका सांवला पड़ता चला जाए। मैं लगातार अनकट वीडियो बनाती हूँ ना, तो कभी-कभी मैं वर्ड जल्दबाजी में गलत बोल जाती हूँ, प्लीज़ आप समझ जाया करें ट्रांसलेट। अभी मैंने गर्दन चेहरा ऐसा कुछ बोला है ना, तो हो जाता है ऐसा। तो हमने लगाया, फ्लो नहीं आता एडिटिंग करके, इतना कटवट करके, जो एक बार में ही जो दिल से निकलता है ना बिना स्क्रिप्ट के, मुझे वो सबसे अच्छी चीज़ें लगती हैं जो मेरे दिल में होते हैं, वो आपके साथ बिना स्क्रिप्ट शेयर कर देती हूँ, ठीक है। तो ये हमने लिया थोड़ा सा पैक, ये रिंग मेरे को परेशान कर रहा है बड़ी ज़्यादा है। आपने करना है इस तरीके से, हमेशा कोई भी प्रोडक्ट यूज़ करे, फेस पैक फेशियल कुछ भी अप्लाई करे, इस तरह से मसाज करें नीचे से ऊपर की तरफ, वरना स्किन ढीली पड़ने लगती है। मन करके मैं तो पता क्या करती हूँ, पूरा फील लेके आंखें बंद करके इत्मीनान से फेस पे मसाज करती हूँ, चीज़ें लगाती हूँ विश्वास के साथ, चेहरे पे बिल्कुल फ़र्क पड़ता है। मैं तो बहुत रेयर ही ऐसा कभी हुआ होगा मैं जाके पार्लर से क्लीनिंग ना करा के फेस की घर पे ही करती हूँ। ना तो कोई साइड इफ़ेक्ट होता है, ना ये डर होता है कि साइड इफ़ेक्ट आएगा बाद में स्किन ख़राब होगी। नेचुरल चीज़ें कभी साइड इफ़ेक्ट नहीं करती हैं। तो हमने अच्छे से इस तरह से किया मसाज पाँच मिनट के लिए, फिर आपको इसको सूखने के लिए चेहरे पे छोड़ना है और फिर नॉर्मल पानी से धोना है। फेस वॉश का अभी यूज़ नहीं करना, स्टार्टिंग में धोने के बाद आप ये अप्लाई करेंगे फेस वॉश करके, अभी सिर्फ पानी से धोना है और फिर क्या लगाना है वो भी बताती हूँ। इसको सुखा के वॉश करके, ओके वेट करना। तो चेहरा मैंने नॉर्मल पानी से धो लिया है और फेस एकदम क्लीन हो गया, आप देख सकते हो, बिल्कुल।
क्लीन हो गया है ना, कोई बाहर में आया हुआ है तो मैं ऐसे बात कर रही हूँ, ठीक है। इसी तरीके से आपने ये रेमेडी यूज़ करनी है। तो अभी हमने पोंछ लिया, पोंछ लेना है अच्छे से टॉवल से और इसको अच्छे से सुखा के फिर आपको जो है क्या यूज़ करना है मैं बताती हूँ कि आपको इस तरह से इसको पोंछ के फिर आपने लेना है थोड़ा सा एलोवेरा जेल या फिर जो आप डेली मॉइस्चराइज़र लगाते हैं ना वो ले लेना। तो थोड़ा मैंने लिया एलोवेरा जेल, मुझे बाहर नहीं जाना ना इसलिए मैं एलोवेरा जेल ही लगाऊंगी। ओके, आपको कहीं जाना हो तो मॉइस्चर या क्रीम लगा लेना, यूज़ करके टैप टैप करके यूज़ करूँगी, मसाज करूँगी और बिल्कुल चेहरा एकदम साफ हो जाएगा। स्किन पे कसाव रिंकल्स दूर करता है एलोवेरा जेल। किस तरह से स्किन एकदम साफ हो गई है, बताना कैसा लगा वीडियो। चेहरा चमक गया है ना एकदम, आपका भी चमकेगा, यही अप्लाई करो। तो लाइक कर देना है जिस जिसको वीडियो अच्छा लगा, और जो डेली मेरे वीडियो देखते हैं ना, इधर आओ कमेंट में बताना मुझे अगर आप डेली देखते हो तो। तो मैं ज्योति मिलती हूँ आपसे कल एक और नए वीडियो के साथ। और अगर आपको व्लॉग्स देखना पसंद है तो मेरा व्लॉग चैनल है Jyoti Mahalwal व्लॉग्स, सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके बताना पुराने व्लॉग पे मैं डेली व्लॉग डालना स्टार्ट कर दूंगी, ठीक है। Bye bye, love you all my friends.